Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे Big Bash League दो हज़ार इक्कीस के सेवनटीन्थ मैच के बारे में फ्रेंड्स, जो कि Melbourne Renegades versus Perth Scorchers के बीच है। और इस मैच को आप बाईस दिसंबर दोपहर के एक बज के पैंतालीस मिनट से देख सकते हैं फ्रेंड्स, सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क और सोनी लीव ऐप पे भारतीय समय अनुसार। और यह मैच मेलबर्न के डॉक्सलैंड स्टेडियम में खेला जाने वाला है। पिच की बात की जाए तो पिच बैटिंग को सपोर्ट करेगी। इस पिच पर अगर ओ डी आई स्टैट्स की बात की जाए फ्रेंड्स, तो इस पिच पर टोटल बारह ओ डी आई मैचेस खेले गए हैं फ्रेंड्स, जिसमें एट टाइम्स फर्स्ट बैटिंग करने वाले जीते हैं, फोर टाइम्स सेकंड बैटिंग करने वाले जीते हैं। वहीं अगर टी ट्वेंटी स्टैट्स की बात की जाए फ्रेंड्स, तो इस पिच पर एक भी टी ट्वेंटी मैचेस नहीं खेले गए हैं। और अगर टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेस की बात की जाए फ्रेंड्स, तो इस पिच पर टोटल पैंतालीस टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेस खेले गए हैं, जिसमें इक्कीस टाइम्स फर्स्ट बैटिंग करने वाले जीते हैं, चौबीस टाइम्स सेकंड बैटिंग करने वाले जीते हैं। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी वो सेकंड बैटिंग करना पसंद करेगी फ्रेंड्स। वहीं फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर आप एक सौ साठ प्लस देख सकते हैं। वेदर की बात की जाए तो बारिश होने की संभावना नहीं है। टेम्परेचर अठारह डिग्री सेल्सियस रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं इस मैच की कंफर्म रिपोर्ट एक्यूरेसी के साथ, तो स्क्रीन पे सुमित भाई का व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा है फ्रेंड्स। व्हाट्सएप पे आप इनके साथ ज्वाइन हो सकते हैं। काम इनका काफ़ी अच्छा है, बैक टू बैक इनके मैचेस भी पास जा रहे हैं फ्रेंड्स, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं मेरी वीडियो को, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। अब अगर मेलबर्न रेनेगेड्स के पिछले पांच मैचेस की बात की जाए फ्रेंड्स, तो तीन मैचेस में हार हुई है, दो मैचेस में जीत हुई है। वहीं पर्थ स्कॉचर्स के पिछले पांच मैचेस की बात की जाए फ्रेंड्स, तो चार मैचेस में जीत हुई है, एक मैच में हार हुई है। वहीं प्रीवियस ईयर के five head to head matches की बात की जाए फ्रेंड्स, तो तीन बार पर्थ स्कॉचर्स की जीत हुई है, दो बार मेलबर्न रेनेगेड्स की जीत हुई है। अब अगर पॉइंट्स टेबल की बात की जाए फ्रेंड्स, तो पॉइंट्स टेबल पे पर्थ स्कॉचर्स फर्स्ट पोजीशन पे है फ्रेंड्स, चौदह पॉइंट्स के साथ फोर मैचेस खेले हैं और चारों ही मैच में जीत हुई है। वहीं मेलबर्न रेनेगेड्स पॉइंट्स टेबल पे बिल्कुल लास्ट पोजीशन पे थ्री पॉइंट्स के साथ हैं, थ्री मैचेस खेले हैं, वन मैच में जीत हुई है। तो पॉइंट्स टेबल के अकॉर्डिंग पर्थ स्कॉचर्स की टीम आगे है फ्रेंड्स। अब अगर दोनों टीम्स के प्लेइंग इलेवन की बात की जाए फ्रेंड्स, तो पर्थ स्कॉचर्स से Colin Munro, Kurtis Patterson, Mitchell Marsh, Josh Inglis, Ashton Turner, Laurie Evans, Ashton Agar, Andrew Tye, Jason Behrendorff, Peter Hatzoglou, Tymal Mills, Matthew Kelly और निक जॉब्सन, ये हो सकते हैं प्लेइंग इलेवन पर्थ स्कॉचर्स के। अब अगर मेलबर्न रेनेगेड्स के प्लेइंग इलेवन की बात की जाए फ्रेंड्स, तो मेलबर्न रेनेगेड्स से Sam Harper, Mackenzie Harvey, Nick Maddinson, Jamie Seymour, Jake Fraser, Mohammad Nabi, Will Sutherland, Jack Prestige, Kane Richardson, Reece Topley, Zaheer Khan, Jonathan Marlowe और मिचेल पेरी। ये हो सकते हैं प्लेइंग इलेवन मेलबर्न रेनेगेड्स के। तो फ्रेंड्स, मैच विनर बताने से पहले बता दूं कि अगर आप इस मैच की और इसके अलावा और भी किसी मैच की कंफर्म रिपोर्ट चाहते हैं फ्रेंड्स एक्यूरेसी के साथ, तो स्क्रीन पे SUMIT RAJPUT MUMBAI का व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा है फ्रेंड्स। व्हाट्सअप पे आप इनके साथ ज्वाइन हो सकते हैं। काम इनका काफ़ी अच्छा है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब अगर मैच विनर की बात की जाए फ्रेंड्स, तो दोनों टीम्स को कंपेयर करने पे बाईस दिसंबर को होने वाले सेवनटीन्थ मैच में पर्थ स्कॉचर्स के जीतने के चांसेस मेरे अनुसार ज़्यादा हैं। आपकी क्या थिंकिंग है फ्रेंड्स इस सेवनटीन्थ मैच को लेकर? आपके अनुसार कौन सी टीम जीत सकती है? आप अपनी राय मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करें फ्रेंड्स। मुलाकात होगी अगले वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।